दिल्ली सेथ दयाबती जी, स्वागत है आपका नमस्कार मैम नमस्कार मैम कैसी है मैम, खुस लग रही है, बहुत सुंदर लग रही है, बहुत प्यारी सी लग रही है जी मैम, शुक्रिया मैम, शुक्रिया, शुक्रिया मैम, शुक्रिया नमस्कार भाई साअब जी जाहिन स्वागत अरे वो नया सूट मिल जाता है जी दिन इनको सस्ता साब मार्केट में उजंदीन ये बहुत खुश रहती है कुश रहती는? बहुत सुन्दर है भाई साब सस्ता सा मिल जाता है तो कोई बात नी पर सुन्दर बहुत लगती है सस्टे से वे भी बहुत त्यारी सी लगती है सुन्दर सी लगती है यह तो है वो सुन्दर है और पिर सुन्दर सूट मतंदमती सोद्दर आज़ती है गड़े में और मुह सुच जाता है ने का वो लगता है आकछों आती है उससे ठारेट का पता चलता है और पूरे मुह पर सोद्धन पो आजाती है, पूरा मुह ऐसे सोच जाता है, तो इसके लिए क्या नुसका ले, नमक जतून ये तो ले रहे है, मतलब दे रख्था है हमेने, नमक जतून, मिच्छा सोद्धा और गोंचिया, ये तो देया हुआ है, तो कभी-कभी ना बहुत मो मुह सुबह उठते है न, जब दिन में ही उठते है समय, सोक उठते है जब, और गड़े में बहुत सोद्धन, और आखों के निच्चे सोद्धन होती है, बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो ये क्यो होती है, और किस्से ठीग होएगी, ये बताओ, इससे ही कहा, आपने, यही म निचान दे ही करता हूँ, कि जिसके भी आखों के ये हिस्से सूजे वैसे है, तो उसको ब्रेट पेशर की निचानी है, तो ये ब्रेट पेशर से आखों के इससे नीचे के सूजते हैं, और जिसका मुह पूरा सूजता है, उसको अपना किड्नी का टेस्स कराना चाहिए, अ पिर उसे आदमी को जिसको मुँपे सूजन आती है रोजाना सो के उठने के बाद अगर आती है तो समझ लीजे उनको चावल जैसी चीज छोड़ कर देखनी चाहिए एक दो दिन चावल ना खाएं और पिर चेहरा देखें तो चेहरे पर सूजन नहीं है तो समझ लीजे चावलों से भी किसी के चेहरे पर सूजन आती है जैसे मैं अगर चावल खालू तो मेरा चेहरा भी थोड़ा बड़ा सा मालूम होता है और वरना अगर क्रिटनी का टेस्ट भी जरूरी है अगर पूरे शरीर पर खास तो पर चेहरे पर भी सूजन आती है तो क्रिटनी में भी यानि क्रिटनाइन भी बड़ा हुआ हो सकता है तो क्रिटनाइन के लिए वही नमक जैतून है वो पानी मिलाकर एक दो चुटकी पीने से आदमी का ब्लेट पेशर और क्रिटनाइन और चेहरे की सूजन कम होना मुम्किन है